मन पर उपस्तित सभी महानुभाव देवियों और सर्जनों आज हम सब के प्रेणा स्रोत पुझ्य बापो और लाल बाहदुर सास्त्री जी की जन्म जैन्ती है कल एक अक्तूबर को राजस्तान सहीट पुरे देश ने स्वच्चता को लेकर एक बहुत बड़ा कारिकम किया मैं स्वच्चता अभियान को जनांदोलन बना देने के लिए सभी देश वाच्यों का आभार रिव्यक्त खड़ता हूँ साथियों पुज्य बापू स्वच्चता स्वावलंबन और सर्वसपर्शी विकास के बहुत आग्रई थे बीते नव वर्षों में बापू के इनी मुल्यों को देश ने बहुत अधिक विस्तार दिया है आज चितोड़ घड़ में 7200 करोड रुपिय के जिन प्रोजेश का सुभारंब हुआ है उसमें भी इसका प्रतिविम्ब है साथियों गैस बेट इकोनोमी का आधार मजबूत करने के लिए देश में गैस पाइपलाइन नेटवर्क बिछाने का अभूत पुर्वा अभियान चल रहा है मैसाना से भटिंडा तक की गैस पाइपलाइन बिछाई जा रही है इस पाइपलाइन से पाली हनवानगर्ट सेक्शन का आज लोकारपन किया गया है इससे राजस्तान में इंडस्त्री का विस्तार होगा हजारों नए रोजगार बनेंगे इससे बहनों के कीचन में पाइप से सस्ती गैस पहुँचाने का हमारा अभियान भी तेज होगा साथियों आज यहां रेलवे और सड़क से जुड़े महत्वपन प्रोदेश का लोकारपन भी हुआ है इन सारी सुविधाओं से मेवार की जनता का जीवन आसान होगा यहां रोजगार के नए आउसर बनेंगे ट्रीपल आईटी का नया केंपस बनने से एजुकेशन हब के रुप में कोटा की पहचान और ससकत होगी साथियों राजस्तान वो प्रदेश है जिसके पास अतीत की विरासत भी है वर्तमान का सामर्थ भी है और बविश्य की संभावनाए भी है राजस्तान की ये त्री शक्ती देश का सामर्थ भी बढ़ाती है अभी यहाँ नाथ द्वारा टूरिस इंटर्पर्टेशन एवं कल्टरल सेंटर का लोकारपन हुआ है ये जैपूर में गोविन देवजी मंदीर सीकर में खाटुशाम मंदीर और राजसमंद में नाथ द्वारा के परियटन सरकीर का हिस्सा है इससे राजस्तान का गवरों भी बढ़ेगा और परियटन उद्योग को भी बहुत लाब होगा साथियों चित्तोडगर के पास भगवान कर्ष्ट्रको समर्पी सावलिया सेट मंदीर भी हम सभी की आस्था का केंद्र है हर साल यहां लाखों स्रधालों सावलिया सेट जी के दर्शन के लिए आते हैं व्यापारियों के बीच भी इस मंदीर का विशेद महत्व है भारत सरकार ने स्वदेश दर्शन योजना के तहट सावलिया जी के मंदीर में आधुनिक सुविदाओं को जोडने का काम किया है करोन रुपे ख़च करके यहां वाटर लेजर शो, टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर, एमपी थीएटर, कैफेटेरिया जैसी अनेग सुविधाएं बनाई गई है मुझे विश्वास है कि इससे सावलिया सेट के भक्तों की सहुलियत और बड़ेगी साथियों, राजस्तान का विकास, भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी प्राथ्मिक्ता है हमने राजस्तान में एक्ष्प्रेस में, हाइवे और रेलवे जैसे आदुनी इंफ्रास्रेक्टर पर बहुत फोकस किया दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रेस वे हो, या अमरिचसर जामलगर एक्ष्प्रेस वे ये राजस्तान में लोजिस्टिक्स से जुड़े सेक्टर को नई शक्ती देने वाले है अभी कुछ दिन पहले ही उदैपूर, जैपूर, वंदे भारत ट्रेन भी शुरू हुई है राजस्तान, भारत, माला, परियोजणा के सब्चे बड़े दापार्जियों से में भी एक महत्वप्र राज्ज है साथियों, राजस्तान का इत्यास हमें सिखाता है कि हमें वीरता, वईभव और विकास को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए आज का भारत भी इसी संकल्प को लेकर के आगे बढ़ रहा है हम सब के प्रयास से विक्सिज भारत के निर्मान में जुटे हैं जो खेत्र, जो वर्ग, अतीत में वंचित रहे गए पिछडे रहे गए, आज उनका विकास देश की प्राफिक्ता है इसलिए बिते पांच वर्षों से देश में आकांखी जीला प्रोग्राम सफलता के साथ चल रहा है मेवार के राजस्तान के भी अनेक जिलों का इस अभियान के तहट विकास किया जा रहा है अब तो केंदर सरकार इस कारकम को एक कदम आगे लेकर तली गई है अब हम आकांखी ब्लॉक्स की पहचान कर उनके तेज विकास पर फोकस कर रहे हैं आने वाले समय में इस अभियान के तहट राजस्तान के भी अनेक ब्लॉक्स का विकास किया जाएगा बंचीतों को वरियता इस संक्रपो लेकर के केंदर सरकार ने वाइबरेंट विलेज प्रोग्रेम भी शुरू किया है जिन सिमावर्ती गाउं को इतने सावों तक हमने आखरी गाउं माना जाता है अब हम उन्हें पहला गाउं मानकर विकास कर रहे हैं इसका बहुत अधिगलाब राजस्तान के दर्जनों सिमावर्ती गाउं को मिलना ताय है मैं ऐसे ही विश्वों पर अब से कुछ मिनिट बाट और विस्तार से जरा खुले मैदान में बात करने का और मज़ा होता है यहां कुछ मंदनों में बंदे रहना पड़ता है तो काफी बाते वहां करूंगा राजस्तान के विकास के हमारे संकल्पकों को तेजी से सिद्धी मिले इसी कामना के साथ मेवार वास्यों को नए प्रोजेश के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद माननी प्रधान मंत्री महुदय आपके प्रेरणा दायक संबोधन के लिए हम आपके अभारी हैं आपके लिए